ये खाना एक माहिर रसोई द्वारा बनाय जा रहा है, घर पर खुदी बनाने की कुशिश मत कीजिएगा, ये खतरनाक हो सकता है ये दिवाली के पठाके नहीं है, ये भारतिय पाक कला है मुझे एक कंस्ट्रक्शन देखने जाना था और आश्रम की दूसरी चीज़ें देखनी थी, पर आज बहुत बारिश है तो मैंने सोचा कि चलो कुछ भारतिय भोजन पकाते हैं भोजन की मातरा देखकर ये मत सोचिए कि मैं अकेला ये सब खाऊंगा घर पर आज कुछ महमान आने वाले हैं और आज बारिश है तो हम बस खाएंगे और बाते करेंगे तो मैंने सोचा कि उन्हें ये खाना खिला कर अपनी पाक कला से उन्हें थोड़ा हैरान कर दूँ ये ऐसा भोजन है जिसे पकाने के लिए हर पल की भागीदारी चाहिए ये ऐसी चीज नहीं है जिसे चुले पर रखकर छोड़ दिया जाए और इसी लिए इसमें आपकी जीब को गुलाम बनाने की ताकत है मेरा पकाया खाना खाकर वे यकीनन मुझसे प्रेम करने लगेंगे वैसे ये मेरी अपनी अनोखी रेसिपी है माफ कीजिए मैं वीडियो के जरीए आपको चखा नहीं सकता यहां हम कुछ अच्छे पराठे बना रहे हैं दक्षिन भारत में हम इसे चपाती कहते हैं पर यह ऐसल में पराठा है तो हालांकि आश्रम में भोजन मिलता था पर मैंने खाना पकाना सीखने का फैसला किया उससे पहले मैं रसोई में वाकई कभी नहीं गया था और कुछ सीखा नहीं था पर मैंने सोचा मुझे लगा कि ये बहुत महत्वपूर्ण और काम की चीज है क्योंकि राधे को विज्जी का बनाया खाना बहुत पसंद था और विज्जी ने मेरी मा से खाना बनाना सीखा था तो मैं अपनी बहन के पास गया कुछ चीजें सीखी और फिर अपने तरीके से कई चीजें तयार की वैसे कई साल पहले असल में कुछ साल पहले मेरी बेटी ने मेरे बनाए खाने की तारीफ की कि मैं दुनिया का सबसे अच्छा कुख हूँ ज्यादा खराब नहीं बनी बिल्कुल चंद्रमा, पूर्णिमा के चांद जैसी है मेरा कहना है कि अगर चपाती एक नक्षे जैसी दिखे तो अगर आप कम से कम उस्ट्रेलिया का नक्षा बनाते हैं तो आप ठीक जा रहे हैं दक्षन अमेरिका बनता है तो बुरा है पर अगर इंडोनीशिया बन जाए तो आपको फिर से स्कूल में जाना होगा देखिए मेरा पराठा पूरीत की घरा फूल रहा है अंदर की गर्म हवा से एपक गया है ये कैसा है अंदर की जाए